नमः श्रीवर्धमानाय निर्धूतकलिलात्मने सालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते, यद्विद्यादर्पणायते। रत्नकरण्ड श्रावकाचार परम मांगलिक ग्रंथ है। आचार्य समन्तभद्र स्वामी द्वारा यह दूसरी तीसरी शताब्दी में लिखा गया है। इसमें 150 श्लोक हैं। संस्कृत भाषा में लिखा गया है। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, सल्लेखना, समाधि और श्रावक की ग्यारह प्रतिमाओं का वर्णन भी बहुत सुंदर दिया है। हम लोग पहला अध्याय पढ़ चुके थे, दूसरा अध्याय चल रहा है सम्यक ज्ञान का। पहला अधिकार सम्यक दर्शन का हो चुका। सम्यक ज्ञान का मतलब होता है जो वस्तु जैसी है उसको वैसा ही जानना, वैसा ही स्वीकार करना, इसका नाम क्या है? सम्यक ज्ञान है। जो वस्तु जैसी है, मतलब श्लोक नंबर अपन ने पहला देखा था, अन्योन मनतिरिक्तम याथा तत्तम च विन विपरीतात् निसंदेहं वेदे यदा हुस्तज ज्ञानमागमिनः। जो आगम के ज्ञाता हैं, गणधर हैं, तीर्थंकर हैं, उन्होंने जैसे ज्ञान में देखा, जैसा वस्तु का स्वरूप जाना, उसको ही हम श्रुत ज्ञान के बल से या परंपराचार गुरुओं के बल से, उनके ज्ञान के माध्यम से हम वैसा ही जानें। वर्तमान में हमारे पास कोई अवधि ज्ञानी, मनापर्याय ज्ञानी, केवल ज्ञानी तो नहीं है। आगम चक्षु साहू, साधुओं का, श्रावकों का आंख कौन सी है? आगम ही है। क्या है? आगम है। आगम जो परंपरा से प्राप्त है, जो परंपरा से प्राप्त है, अविच्छिन्न धारा से प्राप्त है। और उसकी प्रामाणिकता क्या होती है? जो बात अनेकों ग्रंथों में वही वही पाई जाए, ये उसकी प्रामाणिकता है। मतलब कि अब छह द्र, आठ द्रव्य से आप पूजा करते हो तो कहीं नौ द्रव्य लिखा हो, कहीं दस द्रव्य लिखा हो, तो वो प्रामाणिक नहीं रहेगा। लेकिन आठ द्रव्य सभी ग्रंथों में मिल रहा है तो इसका मतलब एक रूपता है। क्या है? फिर वो आचार्य की वाणी प्रमाणिक हो जाएगी कि एक रूपता है। सात तत्व लिखा है तो सात ही तत्व सब जगह हैं, कहीं कम और कहीं ज़्यादा नहीं है। तो वो उस ग्रंथ की प्रामाणिकता हो जाती है कि एक रूपता है। जो कुंद कुंद कह रहे हैं वही समन्तभद्र स्वामी कह रहे हैं, वही अकलंक कह रहे हैं, ठीक है ना? क्योंकि वाणी तो भगवान की है। वाणी किसकी है? भगवान की वाणी है।
किसी आचार्य की वाणी नहीं होती है, भगवान की वाणी है। आचार्य गण तो उस वाणी को परोसने वाले होते हैं, प्रस्तोता होते हैं, उन्हें जो परंपरा से प्राप्त हुई है। तो यहाँ पर अपन जो है देखेंगे कि सम्यक ज्ञान की परिभाषा इतनी सुंदर बता रहे हैं कि जिसमें अन्यूनम न्यूनता ना हो, अनतिरिक्तम अतिरिक्तता ना हो, विपरीतता विपरीत ना हो, निसंदेहम संदेह ना हो। ये चार प्रकार से ध्यान रखना। मतलब कम ना हो, कम होके नहीं जानना, अधिक होके नहीं जानना, विपरीत होके नहीं जानना और संदेह युक्त होकर के नहीं जानना, इसका नाम सम्यक ज्ञान है। यदि कम जानते हो वस्तु स्वरूप को, अधिक जानते हो, विपरीत होके जानते हो, संदेह पूर्वक जानते हो, तो वो मिथ्या ज्ञान हो जाएगा। कौन सा ज्ञान हो जाएगा? मिथ्या ज्ञान हो जाएगा। जैसे सोलह पंचे क्या होता है? बोलो सुकुमार जी, सोलह पंचे अस्सी, सोलह में पांच का गुणा करो तो कितना हो जाएगा? अस्सी हो जाएगा। अब अस्सी को तुम अठहत्तर जानो और बयासी जानो तो क्या हो जाएगा? बोलो। यदि आपने अठहत्तर जाना तो क्या हो गया? वो कम हो गया। यदि आपने बयासी जाना तो क्या हो गया? वो ज्यादा हो गया। अथवा तुमने सोलह ही जान लिया अथवा तुमने पांच ही जान लिया तो विपरीत हो गया। क्या हो गया? कहाँ सोलह आठ अस्सी होता है तो तुमने विपरीत ही जान लिया है तो सोलह ही जान लिया, अथवा तुमने पांच ही जान लिया तो क्या हो गया? विपरीत हो गया। और इसके अलावा है संदेह। संदेह क्या है कि सोलह है या पाँच है, अठहत्तर है या बयासी है, संदेह हो रहा है। क्या हो रहा है? सोलह पंचे अस्सी, अठहत्तर होता है या बयासी होता है, ये संशय में है, तो उसको संदेह है, उसको वो निर्णय नहीं कर पा रहा है। तो इस प्रकार से चारों प्रकार से, ना कम रूप में जानना, ना अधिक रूप में जानना, ना विपरीत रूप में डालना। विपरीत मतलब उल्टा, बिल्कुल ही उल्टा, उल्टे रूप में भी नहीं जानना, और संशय रूप में भी नहीं जानना। संशय, निर्णय ही नहीं कर पा रहा है, ऐसा भी नहीं जानना। ठीक है, वो सम्यक ज्ञान कहलाता है। जैसे अपना आत्मा को ले लो, तो आत्मा का स्वरूप क्या है? ज्ञायक स्वभाव है। आत्मा क्या है? ज्ञायक, मतलब उसका काम है पूर्ण रूप से वस्तु को जानना। जानना और देखना आत्मा का स्वभाव है, तो ज्ञायक स्वरूप आत्मा है। तो आत्मा का देखा जाए तो केवल ज्ञान स्वभाव है। क्या है? केवल दर्शन स्वभाव है, पूर्ण ज्ञान आत्मा का स्वभाव है। अब उसको तुम मति ज्ञान ही समझ लो मात्र, भैया मति ज्ञान ही आत्मा है, श्रुत ज्ञान ही आत्मा है, तो क्या हो गया? आत्मा का स्वभाव में कम हो गया ना, जानना तो हुआ, लेकिन जो पूर्ण ज्ञान था उसको तुमने क्या मान लिया? भैया ये इतना ही जान सकता है, इसका स्वभाव इतना ही, इससे ज़्यादा नहीं जानेगा। तो आत्मा तो केवल ज्ञान स्वभावी है, पूरा लोका लोक जिसके ज्ञान में झलके, जिसके ज्ञान में दिखे, ऐसा मेरा आत्मा है। और मैं छोटा सा जो ज्ञान है उस ज्ञान को ही आत्मा का स्वरूप समझ लूं, उतना ही आत्मा को जान लूं, तो क्या हो गया? क्या हो जाएगा? मति ज्ञान भी सम्यक ज्ञान है, लेकिन मति ज्ञान मात्र को ही मैं इतना ही ज्ञान वाला आत्मा मानूं, मात्र शुद्ध ज्ञान वाली आत्मा को मात्र इतना ही शुद्ध ज्ञान वाली आत्मा मानूं, तो क्या हो जाएगा फिर? कम हो जाएगा ना। कहाँ केवल ज्ञान और कहाँ मति ज्ञान, तो क्या हो गया? आत्मा का स्वरूप में कमी आ गई। ठीक है, अधिक रूप जान लूं तो अधिक रूप में क्या जानना है? जैसे आत्मा जो है ज्ञान दर्शन स्वभाव वाली आत्मा है, रूप रस गंध से रहित है। अब आत्मा में रूप रस गंध भी मान लो, रूप रस गंध क्या है? आत्मा का स्वभाव गुण नहीं है, लेकिन आत्मा को क्या मान लो तुम? उसमें रूप भी मान लो, उसके रस भी मान लो। महाराज जी ध्यान करते हैं तो आत्मा दिखाई देती है। क्या दिखाई देती है? ये अधिक जान लिया तुमने। क्या जान लिया? आत्मा दिखाई, कैसे दिखाई देगी भाई आत्मा? बताओ प्रदीप जी, आत्मा कैसे दिखाई दे? नहीं, वो सफेद सफेद सी दिखाई देती है, प्रकाशमय दिखाई देती है, ज्योतिमय दिखाई देती है। अच्छा, ध्यान करते हैं तो ऐसा लगता है चारों तरफ प्रकाश हो, ज्योति हो, ऐसे आत्मा के महाराज जी मुझे दर्शन होते हैं। अरे पुद्गल के दर्शन हुए तुमको? किसके दर्शन हुए? जो वाइट वाइट सफेद दिखा है वो किसके दर्शन हुए? क्योंकि पुद्गल क्या है? रूप रस गंध वाला है। तो वर्ण किसका है? वर्ण किसका? आत्मा का है, पुद्गल का है? तो पुद्गल तुमको दिखा क्या तुमको? तो आत्मा का दर्शन नहीं हुआ, किसका दर्शन हुआ? अब तुम कह रहे ये पुद्गल जो देखा वो आत्मा है, तो क्या हो गया? तुमने जो स्वरूप था उससे तुमने अधिक जान लिया, जो है नहीं, जो है नहीं। महाराज जी मुझे तो आत्मा का स्वाद नजर आता है। कैसा स्वाद है भाई? मुझे तो आत्मा की सुगंध भी सूंघने में आती है। कौन सी सुगंध है आत्मा की भाई? न सुगंध है, न रस है, न रूप है, न गंध है, न स्पर्श है। स्पर्श भी नहीं है, ठीक है ना। तो फिर तुमने यदि ऐसा जान लिया कि आत्मा ऐसा है, तो आत्मा को तुमने ज्ञान दर्शन सुख वीर शक्ति आदि जो गुण है आत्मा के, उन गुणों के अलावा जो पुद्गल के गुण हैं, जो अन्य द्रव्य के गुण हैं, अचेतन के गुण हैं, उस गुणों को भी तुमने किसमें समाविष्ट कर लिया? अब तुम काले हो कि गोरे हो बताओ?
बोलो, है? गोरे वाले बोलेगा मैं गोरा हूँ, काला वाला बोलेगा मैं काला हूँ, लंबा वाला बोलेगा मैं लंबा हूँ, छोटा वाला बोलेगा मैं, ये तुम अधिक जान रहे हो, क्योंकि आत्मा ना गोरी है, ना काली है, ना लंबी है, ना छोटी है, ना पतली है, ना मोटी है, और तुम क्या जान रहे हो? अब तुमको कोई लंबा, कोई छोटा, कोई काला, कोई गोरा कह दे और तुम्हें गुस्सा आए तो तुम अधिक जान रहे हो, मिथ्या ज्ञानी हो तुम। तुम क्यों हो? क्यों बताओ क्यों भैया? क्योंकि तुम ये तुम्हारा आत्मा का स्वरूप नहीं है और तुम्हें लग रहा है कि ये मुझे बोला जा रहा है, ये पुद्गल का स्वरूप है, और पुद्गल के स्वरूप को तुम अपना स्वरूप मान रहे हो तो अधिक जान रहे हो, ये मिथ्या ज्ञान है, तुम सम्यक ज्ञानी नहीं हो, दुखी हो जाओगे। सम्यक ज्ञान सुख देता है, सम्यक ज्ञान सुख देता है, मिथ्या ज्ञान दुख देता है। जैसे तुम बोले ए मोटे इधर आओ, तो भाषा में अभद्रता है, ये उसकी गलती है, लेकिन तुम्हारे ज्ञान में अभद्रता तो नहीं होना चाहिए, तुम्हारे ज्ञान में विपरीतता तो नहीं होना चाहिए। ये उसने कहा, ये उसकी अज्ञानता है, लेकिन मैं ऐसा अपने को समझ लूं ये मेरी अज्ञानता है। मैं अपने को ऐसा समझ लूं ये मेरी अज्ञानता हो जाएगी कि इसने मोटा कहा और मोटा तो पुद्गल है। ये कौन है? ये परमाणुओं का पिंड है, ये पिंड मोटा पतला है, ये तो परमाणुओं को कह रहा है, स्कंद को कह रहा है, एक पिंड को कह रहा है, ये मुझे, और जिसको कह रहा है उसे पता भी नहीं, वो ज्ञान शून्य है। वो कैसा है? वो जिसको कह रहा है, जैसे इसको, इसको माइक को कुछ कह दिया जाए, मान लो हे माइक इधर आ, हे माइक कितना मोटा है तू, कितना काला है, ये माइक को बोल दिया तो बोले उस माइक को क्या असर हो रहा है? बोलो कुछ हो रहा है नानक जी? नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि इसमें ज्ञान नहीं है, क्योंकि इसमें ज्ञान नाम का गुण नहीं है, क्योंकि इसका ज्ञान नाम का गुण लक्षण नहीं है, इसका रूप रस गंध वर्ण वाला लक्षण है, अचेतन वाला लक्षण है, जड़ वाला लक्षण है, इसलिए जड़ वाले को तुम कुछ भी कहो कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। और जो ये कह रहा है मेरे को हे मोटा इधर आ, तो ये पुद्गल को कह रहा है। किसको कह रहा है? अब पुद्गल को कोई व्यक्ति कुछ कहे तो मुझे क्या दर्द, मुझे क्या परेशानी, मुझे क्या गुस्सा। ये, ये आचार्य कुंदकुंद स्वामी ने अष्टपाहुड़ में एक बात कही है कि तू, तुझे कोई देख करके कुछ कहता है, अपशब्द कहता है, तो तू क्रोध क्यों करता है? क्योंकि जिसको वो कह रहा है देख करके कह रहा है, जिसको देख के कह रहा है उसको तो पता ही नहीं है कि किसे क्या कहा जा रहा है।
अच्छा, तुम मुझे देख रहे हो तो क्या देख रहे हो? मेरी आत्मा देख रहे हो या पुद्गल के शरीर को देख रहे हो? बोलो, पक्का कंफर्म कर लो, नक्की कर लो। ए, किसको देख के क्या, क्या देख रहे हो? मेरी आत्मा को नहीं, मैं भी तुम्हारी आत्मा को नहीं देख रहा। बस ये है कि तुम्हारी आत्मा संवेदन कर रही है मेरे शब्दों को सुन करके, ठीक है ना। आप भी मुझे देख करके, आंखों से देख करके मुझे संवेदन कर रहे हो, तो आप अनुभव कर रहे हो। जो तुम ज्ञान से समझ रहे हो वो चीज तुम्हारी है, जिसमें तुम आ, सुख दुख का अनुभव कर रहे हो वो तुम्हारी आत्मा है। लेकिन बाह्य पदार्थ जो है वो तुम्हारी आत्मा नहीं है। तो हम क्या करते हैं, बाह्य पदार्थ के जितने भी गुण हैं उन सबको अपनी आत्मा में मिक्स कर लेते हैं। तो ये कौन सा ज्ञान हो जाएगा? सम्यक ज्ञान की मिथ्या ज्ञान? बाल सफेद होने लगे तो अम्मा को बड़ी दिक्कत होने लगी, बड़ी परेशानी हो रही है, टेंशन हो रहा है। जब जब वो दर्पण में देखती दुखी हो जाती है, राम बाल सफेद हो गए, देखो मैं तो बूढ़ी हो गई। तो अब कौन सा ज्ञान है ये? कौन सा ज्ञान है? मिथ्या ज्ञान है कि सम्यक ज्ञान है? अब सम्यक दृष्टि तो हर परिणमन को स्वीकार करेगा ना, उसे तो पता है कि वस्तु की व्यवस्था ही परिणमन है। यदि वस्तु परिणामी नहीं है तो वो वस्तु ही नहीं है, यदि उसमें उत्पाद व्यय नहीं है तो वो वस्तु ही नहीं है ना, वो अवस्तु है। और अवस्तु नाम की संसार में कोई चीज होती, वस्तु नाम की चीज होती है जिसमें हर समय चेंजिंग हो। वस्तु कैसी है? चेंजिंग और अनचेंजिंग, चेंजेबल और अनचेंजेबल। वस्तु कैसी है? चेंजेबल भी है और अनचे, सदा बनी रहेगी वो अनचेंजेबल है, उसमें पर्याय चेंज होती रहेंगी वो चेंजेबल है। बनना, बिगड़ना और बने रहना, ये वस्तु का क्या है? स्वरूप है। सदा बने रहना, चेतन है चेतन ही बनी रहेगी, अचेतन है वो अचेतन ही बनी रहेगी, लेकिन इस चेतन अचेतन में जो चेंजिंग होगी वो बनना बिगड़ना है, वो क्या है? उत्पाद है, वह वह ऐसा वस्तु का स्वरूप जानो। तो किसी भी चीज में कम नहीं जानना और किसी भी चीज में क्या नहीं जानना। यदि बाह्य पदार्थ से आपका अस्तित्व जुड़ रहा है, बाह्य के पदार्थ से आप अपना अस्तित्व जोड़ रहे हो, ओहो ये नहीं है तो अब मैं नहीं हूं, ये चला गया तो मैं चला गया, ये था तो मैं था, अब ये नहीं है तो मैं नहीं है, मेरा जीना बेकार है। धन था तो मैं था, अब धन नहीं है तो ये नहीं है। कोई सगे संबंधी थे तो मैं था, अब ये नहीं है तो मैं नहीं हूं। अब तुम बाह्य पदार्थ से अपने को जोड़ रहे हो तो ये भी अधिक हो रहा है, क्योंकि आप पुद्गल में अपना गुण डाल रहे हो।
किसमें डाल रहे हो? अभी तो पुद्गल के अपने में डाल रहे थे, और अब क्या कर रहे हो? अपना अस्तित्व किसमें डाल रहे हो? दूसरी चीजों में डाल रहे हो या दूसरे की आत्मा में डाल रहे हो। तो ये भी तो गलत हो गया ना, ये भी अधिक जानना हो गया, अधिक अनुभव करना हो गया। तो बोले नहीं, ये भी आपका सोचना गलत है। मतलब कि धन था, अब धन का अभाव हो गया, चोरी हो गई या कुछ भी टैक्स पड़ गया, इनकम टैक्स पड़ गया, कुछ भी हो गया, दबाला निकल गया, और आदमी अपने आप को मार ले, खुदकुशी कर ले, जान गवा दे, घाटा हो गया, कुछ भी हो सकता है जीवन में, तो मर गया। क्यों? अब उसने धन में अपनी आत्मा डाल दी थी, अपने धन के, अपने प्राण, चैतन्य प्राण किस में डाल दिए थे? धन में डाल दिए। तो इसका मतलब धन से अपना अस्तित्व माना उसने। तो ये भी ज्ञान कौन सा ज्ञान हो गया? हम्म, देखो, सम्यक ज्ञान प्राप्त होने से आदमी कितना सुखी हो सकता है। यथार्थ ज्ञान से ही व्यक्ति सुखी हो सकता है, सच्चे ज्ञान से ही। मिथ्या ज्ञान से आज तक जीव दुखी था, दुखी है और दुखी, और जिस दिन उसे सम्यक ज्ञान हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? सुखी हो जाएगा। तो सम्यक ज्ञान का मतलब क्या है? जो वस्तु जैसी है, जैसा स्वभाव है, उस स्वभाव को उस रूप ही जानना क्या है? सम्यक ज्ञान है। ये सम्यक ज्ञान है। और ऐसा नहीं जाना, कम करके जाना, अधिक करके जाना, विपरीत करके जाना या संदेह पूर्वक जाना, तो ये कौन सा ज्ञान है? मिथ्या ज्ञान है। तो हमें यही देखना है कि मिथ्या ज्ञान क्या है और सम्यक ज्ञान क्या है। मिथ्या ज्ञान इज इक्वल टू अनंत संसार, अनंत दुखी। सम्यक ज्ञान इज इक्वल टू अनंत सुख और संसार का अभाव। तो अब संसार का सद्भाव चाहिए कि अभाव चाहिए? हम्म, अभाव चाहिए। तो अपन को सम्यक ज्ञान के बारे में जानना चाहिए।